नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg। हमारे घर में जब भी कोई शुभ काम होता है, मांगलिक कार्य होता है, तो हम अपने मुख्य दरवाजे को सजाते हैं, शुभ और मंगल चिन्हों से सजाते हैं। देखिए, भगवान गणेश की दो पत्नी है, रिद्धि और सिद्धि, और उनके दो पुत्र हैं, शुभ और लाभ। स्वस्तिक जो होता है वो बुद्धि को प्रस्तुत करने का पवित्र चिन्ह होता है, और स्वस्तिक के दोनों तरफ जो खड़ी रेखाएं हमने कही वो बांधती है लक्ष्मी को। और इनकी जो पत्नी होती है, ऐसा कहा जाता है, स्वस्तिक की दोनों तरफ अलग-अलग जो रेखाएं हैं गणपति जी की पत्नी रिद्धि और सिद्धि को भी दर्शाती है। रिद्धि शब्द का अर्थ होता है बुद्धि, और जिसे हिंदी में शुभ कहते हैं, और ठीक इसी तरह सिद्धि का शब्द का अर्थ होता है आध्यात्मिक शक्ति, यानी पूर्णता, यानी लाभ। तो स्वस्तिक की तरफ दोनों तरफ जो दो दो खड़ी रेखाएं हैं ये शुभ लाभ का प्रतीक है। लेकिन आप चाहें, अगर आपने स्वस्तिक बना लिया है तो अच्छी बात है, छोटे-छोटे शुभ लाभ के आप अभी तो मार्केट में आते हैं स्टिकर, आप चिपका सकते हैं, या फिर मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ सिंदूर से आज के दिन लिख सकते हैं। घर के मुख्य दरवाजे पर जो आपने स्वस्तिक का चिन्ह बनाया, शुभ लाभ बनाया, इन्हीं शक्तियों को दर्शाती है। जैसे कि गणेश जी बुद्धि, रिद्धि जो है वो ज्ञान, शुभ गणेश जी वो बुद्धि है, और सिद्धि जो है वो लाभ है। यही कारण है कि हम घर के मुख्य द्वार पर शुभ और लाभ हमें लिखना चाहिए। लेकिन लिखेंगे कैसे? शुभ और लाभ लिखने के पीछे एक मान्यता भी है कि गणेश जी और महालक्ष्मी सहित सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं। सिंदूर या कुमकुम से आप लिखिएगा, उसमें घी मिक्स करके, और शास्त्रों के अनुसार जो गणेश जी के दो, दोनों पुत्र हैं, जिसे हम क्षेम अर्थात शुभ कहते हैं, घर के मुख्य द्वार के बाहर लिखने का मतलब है हमारे घर में सुख और समृद्धि सदैव बनी रहे। तो दरवाजे पर आप बाहर की ओर से खड़े हो जाएं। अब जैसा हमने एक पिक दिया है दरवाजे के दोनों साइड, आपको सिर्फ समझाने की कोशिश की, बिल्कुल वैसे ही शुभ लिखिए और फिर लाभ लिखिए। यकीन मानिए धन आता रहेगा, किस्मत के सितारे चमकते रहेंगे। और इस चीज़ को लिखने का अर्थ होता है कि भगवान से हम प्रार्थना करते हैं हमारे घर की आय और धन हमेशा बढ़ता रहे, लाभ होता रहे। श्री गणेश की कृपा से हमारा व्यवसाय और स्रोत आय के सदैव बढ़ते रहें। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। शुभ लाभ जरूर लिखें। धन्यवाद।